इस पूरे सप्ताह मैंने इस बारे में सिखाया है कि वो क्या है जो शैतान चाहता है कि आप न जानें, क्योंकि वो एक असली शत्रु है जो आपको तबाह करना चाहता है। वह ऐसा धोखे से करना चाहता है। खुशखबरी यह है कि यीशु मसीह के साथ हमारे संबंध के कारण हमारे पास शक्तिशाली बचाव उपलब्ध है। यदि आपसे इस सप्ताह कोई प्रोग्राम छूट गया हो तो मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ कि आप इसे वेबसाइट पर जरूर देख सकते हैं। युद्ध जीतने का गुरु मंत्र है शत्रु के हथकंडों को जानना। आज जिंजर इस विषय पर आपके सवालों के साथ हाजिर है। तो जिंजर, ये एक सचमुच बढ़िया विषय है। मैं बहुत से लोगों को जानती हूँ जिन्हें शैतान के बारे में बात करना पसंद नहीं है, उन्हें उसके बारे में सोचना पसंद नहीं है, पर वो पहली बात जो वो हमसे छिपाना चाहते हैं वो ये है कि वो सचमुच है।
जी हाँ, और मेरे विचार से ये लोगों के लिए एक बड़ा सवाल है कि मैं कहाँ सीमा तय करूँ उसके बीच में जिसके लिए मैं शैतान को श्रेय देती हूँ और उससे अपने बचाव के लिए जो करती हूँ और मैं परमेश्वर पर कितना निर्भर करती हूँ और मुझे क्या जानना चाहिए ताकि इनमें संतुलन बना रहे।
मेरे विचार से इसका जवाब यह है कि हमें उदाहरण के लिए यीशु की ओर देखना चाहिए। वो हर समय यीशु के बारे में बात नहीं करते, हर वक्त शैतान की चिंता नहीं करते रहते, पर वो शैतान के हथकंडों को जानते थे। उदाहरण के लिए, जब शैतान असल में पतरस प्रेरित की एक कमजोरी का इस्तेमाल कर रहा था ताकि यीशु को रोक सके परमेश्वर की इच्छा पूरी करने से, जो था क्रूस पर चढ़कर हमारे पापों का मूल्य चुकाना। यीशु तुरंत पतरस की ओर मुड़े, जो बुनियादी तौर पर उन्हें यरूशलेम जाने से रोक रहा था, कष्ट भुगतने से रोक रहा था। नहीं प्रभु, आपके साथ कभी ऐसा नहीं होना चाहिए, आप ऐसा नहीं कर सकते, डा डा। बाइबल में लिखा है कि यीशु ने पतरस की ओर मुड़कर कहा है, शैतान मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए एक ठोकर, एक रुकावट और मेरी राह में आ रहा है। यानी यीशु तुरंत जान गए कि चाहे ये पतरस प्रेरित कह रहे थे, पर ये परमेश्वर नहीं थे, वो परमेश्वर के स्वभाव के अनुकूल नहीं था। इसलिए हमें परमेश्वर के चरित्र को जानना चाहिए, ये जानना चाहिए कि परमेश्वर हमसे क्या करवाना चाहते हैं। हमें पता होना चाहिए कि कैसी बातें वो कर, <clears throat> कर सकते हैं, कैसी बातें वो नहीं कर सकते, क्योंकि भले दो इरादों वाले मसीही लोग इस्तेमाल किए जा सकते हैं शत्रु के द्वारा।
हाँ।
इसका ये मतलब नहीं कि वो शैतान के वश में है या शैतान का उन पर नियंत्रण है, पर वो हमारी कमजोरियों का इस्तेमाल करता है।
जी।
एक माँ का उदाहरण लीजिए जो सचमुच अपने बच्चों से प्रेम करती है, पर वो शायद बहुत दोष निकालती है या उसका नकारात्मक की ओर झुकाव है, सो वो ज्यादा चर्चा करती है बच्चे की नकारात्मक बातों की, उसमें दिल खोलकर बच्चे की अच्छाइयों को शामिल किए बगैर।
हम्म। हम्म। हम्म।
असल में शत्रु उसका इस्तेमाल कर सकता है जगाने में पराजय की भावना ऐसे बच्चे में, जहाँ वो महसूस करते हैं कि चाहे वो जो भी कर ले, वो कभी इतना अच्छा नहीं करेंगे जो प्रभावशाली होगा।
हम्म।
और ये एक नमूना स्थापित करता है उनके जीवन में जो बहुत निराशावादी हो सकता है।
हम्म।
इसलिए हम मसीहों के लिए ज़रूरी है कि हम परमेश्वर का वचन जानें। और इसका क्या मतलब होता है? इसका एक मतलब यह है कि हमें उनका चरित्र जानना चाहिए।
बिल्कुल, ये बढ़िया है और मैं सचमुच ये मानती हूँ कि ये हमारी बहुत मदद करेगा जवाब देने में इस सवाल के, जिसे मैं थोड़ा ज़्यादा गहराई में ले जाना चाहती हूँ क्योंकि ये एक बिल्कुल अलग स्तर पर है। ये सवाल कनाडा से लिंडा ने भेजा है। उसने पूछा है, मेरा एक सवाल है जो बहुत दिनों से मेरे मन पर छाया हुआ है। यदि मैं नकारात्मक अनुभव से गुजर रही हूँ तो क्या इसका कारण ये है कि परमेश्वर मेरी परीक्षा ले रहे हैं? दूसरा ये कि शैतान प्रलोभन दे रहा है, या तीसरा ये कि ये किसी पाप का नतीजा है जो मैंने किया है? मैं जानती हूँ आप सबसे पहले यही कहेंगी, मुझे नहीं पता तुम क्या भुगत रही हो और मैं जवाब नहीं जानती, पर हम कैसे जाने वो शैतान है या परमेश्वर?
एक बात मैं बार बार लोगों के सामने दोहराती हूँ जिन्हें मैं सिखाती हूँ अपनी सभाओं, और चाहे सब लोग इसे सुनकर हंसते हैं, पर यह सत्य है। उन्होंने कहा, देखो, यदि शैतान आपको परेशान कर रहा है, उसका दो में से एक मकसद हो सकता है, आपने कुछ सही किया है या आपने कुछ गलत किया है। <laughs> सच तो यह है कि मेरे विचार से जब भी हमें समस्याएं हो रही होती हैं, बहुत समझदारी होती है प्रार्थना करना और कहना, परमेश्वर क्या मैंने कहीं पर द्वार खोला है? याद रखिए, कई बार अज्ञात के कारण हम द्वार खोल देते हैं अपने जीवनों में शैतान के लिए। इसलिए कोई समझदार व्यक्ति ये पूछेगा, परमेश्वर क्या मैंने अनजाने में अज्ञानता से यहाँ कोई द्वार खोला है? क्या मेरे जीवन में कोई पहलू है जहाँ मैंने आज्ञा नहीं मानी जिसका शत्रु ने इस्तेमाल किया? क्या कुछ है जो आप मुझे बताना चाहते हैं? पर इसका दूसरा पहलू ये है कि हमें पुरानी बातों को खोदना नहीं आरंभ करना है और हर तरह की मनगढ़ंत बातें नहीं सोचनी है और इस हद तक कुछ समझने की कोशिश नहीं करनी कि हम स्वयं को उलझा दे। सो मैं ये सोचती हूँ कि इसके लिए आप परमेश्वर से कहिए कि यदि कुछ हो तो आपको दिखाए, और फिर आपको आगे बढ़कर शत्रु का विरोध करना है। बाइबल में ये लिखा है, हम अक्सर सुनते हैं कि बाइबल में लिखा है शैतान का विरोध करो तो वो भाग जाएगा, पर असल में केवल इतना ही नहीं लिखा। याकूब चार सात के अनुसार परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वो तुम्हारे पास से भाग जाएगा।
हम्म। ये बहुत ज़रूरी बात है जो आपको भूलनी नहीं चाहिए।
जी हाँ, दरअसल हम अधीन होकर ही सामना करते हैं। सो सबसे बढ़िया काम जो मैं करना चाहती हूँ जब मुझे कष्ट हो रहा होता है और मुझे पता होता है कि वो शत्रु है और वो लगातार मुझे परेशान करता है, परेशान करता है, परेशान करता है, वो यह है कि सबसे पहले मुझे करना चाहिए जो भी हो, इसके द्वारा मेरा भला होने वाला है। और परमेश्वर, यदि मैंने कुछ गलत किया है मुझे क्षमा करना, यदि मैंने कोई द्वार खोला है तो मुझ पर दया करना और उसे बंद कर देना। पर उस समय तक मैं प्रार्थना करती रहूंगी।
मैं आपका वचन लगातार बोलती रहूँगी और मैं अपनी पूरी योग्यता के साथ आपकी आज्ञा का पालन करती रहूँगी। एक बात जो मैंने सीखी है, जो मेरे विचार से सबसे शक्तिशाली कामों में है, जो हम कर सकते हैं जब हमें स्वयं समस्याएँ होती हैं, वो है उद्देश्यपूर्वक प्रेम में किसी अन्य की मदद करना जिसे कोई समस्या है और कोई जरूरत है।
हम्म, मैं आपसे उसके बारे में पूछना चाहती हूँ जो आपने अभी कहा, क्योंकि मेरे विचार से बहुत से दर्शक असल में इस वक्त बुनियादी स्तर पर हैं और वे आपकी शिक्षा सुनते आए हैं और जानना चाहते हैं वे इसे कहाँ पर लागू करें। और जब आपने कहा शैतान मुझे परेशान करता है, तो आपका वो कहने का क्या मतलब था? हम किन तरीकों से अपने जीवन में देख सकते हैं शैतान को अपने विरुद्ध आते हुए, और कैसे जाने कि Joyce इसके बारे में ही बोल रही हैं?
पहली बात यह है कि परमेश्वर उलझन के जन्मदाता नहीं, शांति के हैं। इसलिए उन कामों में से एक जो शैतान लगातार करता रहता है यह है कि वो आपकी शांति चुराता है। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि जब आप पहले जिम्मेदारियों के बोझ तले दबे जा रहे होते हैं और आपके लिए ज़रूरी होता है कि आपके आसपास सभी कुछ शांतिमय हो, आप पहले ही किसी बड़ी चीज़ से निपट रहे होते हैं और शायद यहाँ भी निपट रहे हैं और आपको बहुत से काम करने होते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सप्ताह है और आप विदेश के दौरे पर जाने की तैयारी कर रहे हैं और आप बिल्कुल ये नहीं चाहते कि आपके पति या बच्चे की सबसे बड़ी कमजोरी के कारण आपको कोई परेशानी उठानी पड़े या परिवार का कोई अन्य सदस्य आपके लिए समस्या पैदा करे। ये देखकर हैरानी होती है कि कितनी बार मैं पहले से ही कुछ भुगत रही होती हूँ और तब मेरी माँ को अस्पताल में दाखिल करना पड़ता है और मैं ही उनकी देखभाल करती हूँ, या फिर मेरी मौसी को किसी तरह की देखभाल की ज़रूरत आन पड़ती है और उनकी देखभाल भी <laughs> मैं ही करती हूँ। फिर कुछ और होता है कि मैं वो कर उठती हूँ, हे परमेश्वर अभी नहीं। दरअसल हमें हमेशा इस तरह की प्रार्थना करने की आदत होती है, हे परमेश्वर कृपया इसे दूर करो, इसे गायब करो। पर याद रखो, पौलुस ने कभी गिरजे के लिए अपनी प्रार्थना में, लोगों के लिए प्रार्थना में कभी ये नहीं कहा कि उनके कष्ट दूर हो जाएं। उन्होंने ये प्रार्थना कि वो स्थिर रहें उन समस्याओं के दौरान भी। इसलिए जिस पल वो आरंभ होता है, मुझे पता होता है कि शैतान मेरी शांति चुराने की कोशिश करेगा। मुझे पता होता है कि वो मुझे परेशान करेगा ताकि मैं ऐसी कुछ बातें कह दूं जिन्हें वो इस्तेमाल करे, क्योंकि हम सचमुच शत्रु को देते हैं अक्सर एक कदम आगे बढ़ने की इजाजत, ऐसी बातें कहकर जो सहमत नहीं होती परमेश्वर के वचन के साथ। उदाहरण के लिए, चाहे मैं कुछ भी करूं कभी सफलता नहीं मिलती, या फिर ये हर बार मैं हमेशा ये करती थी, हर बार सौ रुपए बचाती हूँ, ऐसा कुछ होता है कि वो खर्च होते हैं, तब ये होता रहता है फिर और फिर और फिर से। सो मेरे मामले में जब मैं शांति गंवाती हूँ, जब मैं असुरक्षा महसूस करती हूँ लोगों के साथ, तो जानती हूँ क्या कोई ऐसा दिन था जब आप आपको कुछ इस तरह के विचार आ रहे थे, मुझे नहीं लगता मैं उन्हें पसंद करूंगी, या वो मेरी बात से नाराज हो गए हैं।
देखो, उन्होंने याद भी नहीं रखा। मेरे जन्मदिन को मैंने इतना कुछ किया, उन्होंने आभार तक नहीं जताया।
या ये कहने से उनका क्या मतलब था?
जी हाँ ये कहने से उनका क्या मतलब था? और मुझे ये दिलचस्प लगता है कि कैसे कई बार ऐसे दिन होते हैं जिन्हें मैं बुलाती हूँ असुरक्षित दिन या संवेदनशील। ऐसे दिन जब आप कहते हैं, आप सोचते हैं, आज मुझे क्या समस्या है? और आप जानते होते हैं कि वो शत्रु है जो आपको आपके मकसद से भटकाना चाहता है। असल में मन एक रणभूमि है, इसीलिए हमें सचमुच ध्यान देना है अपने मन की ओर। मेरे विचार से हमें परमेश्वर के वचन का अध्ययन करना चाहिए। यीशु हमें कुछ दिलवाने के लिए मरे। जब हम शैतान को अपने से वो चुराता देखें, हमें उसका विरोध करना चाहिए। यीशु ने कहा, चोर किसी और काम से नहीं, परंतु केवल चोरी करने और घात करने और नष्ट करने को आता है। मैं इसलिए आया कि वो जीवन पाए और बहुतायत से पाए, इतना बहुत कि वो बाहर छलके और वो अपने जीवन का आनंद उठा पाए।
जी जी, और ये समझें कि हमला बहुत प्रबल है।
जी हाँ, ऐसा कुछ भी जो मुझे दुखी करता हो, मेरी शांति चुराता हो, जब शायद मेरे घर में अन अनबन प्रवेश करे, या ये उन मौकों में से एक हो जहाँ ये होता है कि मैंने कोई काम दसियों बार किया होता है और डेव को परेशानी नहीं होती, पर किसी दिन अचानक उन्हें वो अच्छा नहीं लगता या कुछ ऐसा होता है। मेरा मतलब है हम उब जाते हैं, हम कहते हैं ओ ये मैं समझ गई। <laughs> ये शत्रु है जो हमसे लड़ाई करवाना चाहता है, क्योंकि उसे पता चले कि यदि हम एक दूसरे से लड़ेंगे तो अपने मकसद को भूल जाएँगे या वो हमारे जीवन के अभिषेक को प्रभावित करेगा, जो होती है पवित्र आत्मा की उपस्थिति, हमें वो करने के योग्य बनाने के लिए जिसके लिए परमेश्वर ने हमें बुलाया। इसलिए परमेश्वर के वचन का अध्ययन करना चाहिए हमेशा हमेशा के लिए।
जी, मैं आपसे विशेष तौर पर यह सवाल पूछना चाहती हूँ क्योंकि आप इस बारे में बात कर रहे थे कि परमेश्वर जब हमें ज़रूरत होगी हमारी कमज़ोरियों में हमें बल देंगे, क्योंकि कमज़ोरियों के द्वारा ही शैतान प्रवेश करना चाहता है। सो यहाँ एक व्यक्ति का सवाल है जिसका आप शायद हमें ब्रेक के बाद जवाब देंगी। उन्होंने पूछा है, Joyce, मैं एक विवाहित पुरुष हूँ, एक सुंदर परिवार है मेरा जिसे मैं बहुत प्रेम करता हूँ। मैं प्रलोभन से कैसे विजयी हूँ क्योंकि ये मेरी कमजोरी है।
ठीक है, मुझे प्रसन्नता होगी इसका जवाब देने में जितना मुझसे संभव होगा। इसके अलावा आगे और बहुत कुछ है, सो देखते रहिए, हम अभी लौट कर आएँगे। मैं उसे बुलाती हूँ, वो क्या है जो शैतान चाहता है हम न जाने। मैं जिंजर के साथ लौट आई हूँ, हमें दोबारा वो सवाल बताओ जो तुमने कहा था तुम पूछने वाली हो।
जी, ये रहा सवाल।
<laughs>
Joyce, मैं एक विवाहित पुरुष हूँ, मेरा एक सुंदर परिवार है जिसे मैं बहुत प्रेम करता हूँ। मेरा सवाल है कि मैं प्रलोभन से कैसे विजयी हूँ क्योंकि ये मेरी कमजोरी है और मैं हमेशा अन्य औरतों की तरफ यौनाकर्षण महसूस करता हूँ। मेरा अपनी पत्नी के साथ बढ़िया संबंध है, पर मैं इस पक्ष में संघर्ष करता हूँ। आपकी सलाह मेरे बहुत काम आएगी। ये उन पहलुओं में से है जिसमें कई लोग बहुत संघर्ष करते हैं और शैतान हमारी वो कमजोरियाँ ढूंढ ही लेता है जिनके साथ हम संघर्ष कर रहे होते हैं।
और अलग-अलग लोगों को होते हैं प्रलोभन और कमजोरियाँ अलग-अलग पक्षों में। इसलिए मैं सीधे अपने दर्शकों से बात करूँगी, क्योंकि मेरे विचार से बहुत से लोग हैं इन पक्षों में संघर्ष करते हैं और बहुत बार हम मसीही यदि किसी पक्ष में संघर्ष कर रहे होते हैं, हमें बहुत कठिन लगता है किसी अन्य को ये बताना कि हम उसके साथ संघर्ष कर रहे हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई जाने कि हम उसके साथ संघर्ष कर रहे हैं। सो पहली बात यह है कि उसे जिसने ये सवाल पूछा है, और मैं जानती हूँ ये सवाल आपके बहुत से सवालों का प्रतिनिधित्व करता है, ये कि बाइबल में लिखा है एक दूसरे के सामने अपने दोषों को मानो ताकि तुम चंगे हो जाओ। याद रखो, राज भारी बोझ जैसे होते हैं। बहुत बार हम जो राज अपने में दबा कर रखते हैं वही असल में हमारी बीमारी का कारण होते हैं। वो हम एक आत्मिक कैंसर की तरह रहते हैं और वो नष्ट करते हैं हमारी शांति, आनंद को। इसलिए मुझे समझ आई कि आपको शायद महसूस हो कि आज समाज में बहुत कम लोग हैं जिन पर विश्वास कर सकते हैं, या आप सोचते होंगे यदि मैं इसके बारे में बात करूं तो किससे करूं, पर शर्त आप ढूंढ सकेंगे एक आत्मिक नेता या कोई सचमुच प्रिय मित्र या कोई अच्छा करीबी संबंधी, या यदि ज़रूरी हो तो कोई व्यावसायिक परामर्शदाता, कोई भी, ताकि आप दिल से ये बाहर ला सकें। बहुत बार हमें किसी अन्य के पास जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। हम कई बार बैठकर परमेश्वर के साथ बात कर सकते हैं और परमेश्वर से ज़ोर से बातचीत करने से कोई बुराई अंदर नहीं रहती। कई बार हमें खुद को ये कहते सुनने की ज़रूरत होती है कि हमारी क्या समस्या है। मैं एक बार ईर्ष्या से निपट रही थी। मुझे किसी व्यक्ति से बहुत ईर्ष्या होती थी और मैंने उसके साथ बहुत समय तक संघर्ष किया था और मैंने उसके बारे में बहुत बार प्रार्थना करने की कोशिश की और मुझे महसूस हुआ कि मुझे अपने पति के पास जाकर कहना चाहिए मुझे जलन है अमुक व्यक्ति से, इसलिए मैं चाहती हूँ आप मेरे लिए प्रार्थना करें। मेरे लिए करना कठिन था। मैं ईर्ष्यालु होने के बारे में बुरा महसूस करती थी, पर मेरे पति ने मेरे साथ प्रार्थना की और केवल उस बात को सामने लाने से मुझे उससे मुक्ति मिली। यह हैरानी की बात है कि शैतान चाहता है कि हम बातों को छिपाएं और यूं दिखाएं कि वो एक समस्या नहीं है। तो ये सबसे पहली बात है, इसके बारे में सोचे। सोचिए मत, परमेश्वर से निश्चित रूप से बात करें, पर बात करने के बारे में सोचिए किसी अन्य से भी यदि वो करना जरूरी हो तो। मुझे याद है एक नौजवान ने जो बहुत यात्रा करता था मेरे पास आकर यह कहा था, मुझे महसूस हो रहा है कि मुझे किसी को बताना चाहिए क्योंकि मुझे बहुत परेशान करता है। कई बार जब मैं यात्रा करता हूँ मैंने देखा है कि मैं दूसरी औरतों को उससे ज़्यादा देखता हूँ जितना मैं जानता हूँ मुझे देखना चाहिए। मैंने उसके साथ प्रार्थना की और फिर सब ठीक हो गया। तो लूका 22 में से है, Yesu ने अपने चेलों से कहा प्रार्थना करो कि तुम प्रलोभन में ना पड़ो। पहली बात यह है कि यह प्रार्थना करके कोई लाभ नहीं होता कि आपको प्रलोभन न हो। मेरे विचार से हम बहुत बार नहीं चाहते कि वो समस्या हो। हम कहते हैं परमेश्वर इसे दूर करे, मुझे और कोई समस्या नहीं चाहिए, पर बाइबल में असल में लिखा है कि जरूरी होता है कि प्रलोभन हो और उस पर हाय पड़े जिसके द्वारा वो होता है। प्रलोभन जरूरी क्यों है? वो जरूरी है क्योंकि उसी तरह हम अपने विश्वास का इस्तेमाल करते हैं, अपने विश्वास को मजबूत बनाते हैं, उसी से हमारे विश्वास की परीक्षा होती है और उसमें बढ़ोतरी होती है। इसलिए ये बहुत दिलचस्प है जिंजर की बाइबल में लिखा है कि आपको प्रलोभन जरूर होंगे। यीशु ने कभी नहीं कहा ये प्रार्थना मत करो कि तुम्हें प्रलोभन नहीं होंगे।
बिल्कुल। स्वयं Yesu ने उसका सामना किया था।
जी हाँ, तो उन्होंने कहा प्रार्थना करो कि तुम झुकोगे नहीं प्रलोभन के सामने। मेरे विचार से यह उन लोगों पर भी लागू होता है जो जरूरत से ज्यादा खाते हैं। बहुत निरर्थक होता है मेज पर बैठकर जरूरत से ज्यादा खाना और बाद में उसके बारे में दोषी महसूस करें या कहें परमेश्वर काश न खाया होता। यदि आप इसे संघर्ष कर रहे हैं फिर आपके लिए जरूरी है हर दिन प्रार्थना करें नियमित रूप से। परमेश्वर, आप जानते हैं ये मेरे जीवन की एक कमजोरी है। जब मैं खाने बैठूं मेरी प्रार्थना है कि आप मेरी मदद करेंगे उतना खाने में जितना जरूरी है, और मैं ऐसी चीजें न खाऊं जो जरूरी न हो। ऐसा करते रहें। मैंने ऐसा करना सीखा है, इसे कॉलेज की पढ़ाई जैसा समझकर इसके बारे में मैं अध्ययन और प्रार्थना करती हूँ। इसलिए यीशु ने उनसे कहा प्रार्थना करो कि तुम प्रलोभन में नहीं पड़ोगे, पर चेले बार बार सोते जा रहे थे। उन्होंने दोबारा कहा प्रार्थना करो, बताओ तुम सो क्यों रहे हो, प्रार्थना करो। इसलिए आप सोचते हैं मैं प्रार्थना करूं, मैं प्रार्थना करता हूं, सचमुच करता हूं, पर याद रखिए मुमकिन है कि आप ये प्रार्थना करते हैं कि आपके सामने प्रलोभन ना आए। मेरे विचार से आपको ये समझने की जरूरत है कि आप अपने विरुद्ध आ रहे शत्रु से ज्यादा शक्तिशाली हैं, और आपको ये समझना चाहिए कि चाहे आपको प्रलोभन हो आप उस पर विजयी हो सकते हैं। आपको बस ये कहना है भूल जा शैतान, याद रख मैं वैसा नहीं करने वाला, बहुत बार ये कर चुका हूं, मैं फिर से वो नहीं करूंगा। तू मेरे पैरों के तले है, मेरा तुझ पर अधिकार है और मैं झुकने वाला नहीं हूं तुम्हारे सुझावों के आगे। आपको इसके बारे में थोड़ा और जानना है कि आप मसीह में कौन हैं। इसके अलावा एक और चीज़ है, अक्सर पढ़ती हूँ जिस पर मैंने थोड़ा सिखाया है और कुछ और सिखाना चाहती हूँ, वो है कैन और हाबिल की कहानी। पहली बात यह है कि आप सब जानते हैं दो पुत्र थे आदम और हव्वा के, और उनमें से एक ने आखिरकार दूसरे का कत्ल कर दिया। कैन ने हाबिल को मार डाला और इसलिए मार डाला क्योंकि उसे हाबिल से ईर्ष्या थी। हाबिल अच्छे पहले फलों का चढ़ावा देता था और कैन चढ़ावा देता था। वो बेशक कुछ करता था पर उतनी अच्छी तरह नहीं जितना उसके लिए संभव था। कई बार हम अपने जीवन में ऐसा करते हैं, हम कुछ करते हैं परंतु हम किसी अन्य से ईर्ष्या करते हैं जिन्होंने असल में जितना संभव था बढ़िया किया था। हम परमेश्वर के साथ ज्यादा समय नहीं गुजार रहे होते। एक ऐसा प्रलोभन जिसके सामने हम झुक रहे होते हैं, हम सभी के सामने प्रलोभन आते हैं, पर यदि आप स्वयं को उसके सामने घुटने टेकता देखें तो उसका कारण शायद यह है कि आप परमेश्वर के साथ ज्यादा समय नहीं गुजार रहे हैं। ये व्यक्ति जिसे बहुत शारीरिक प्रलोभन होता है, बहुत कूड़ा करकट देखता है, टीवी पर शायद वो स्वयं को ऐसी परिस्थिति में डालता है जहाँ उसे प्रलोभन होता है। ये उसके जैसा है जैसा मैंने पहले बताया था कि यदि आप एक विवाहित व्यक्ति हैं, आपको कोई ज़रूरत नहीं है हर सुबह अपनी सेक्रेटरी के लिए कॉफ़ी और समोसे लाने की। याद रखें, आप ये लाकर ऐसा करते हैं कि एक सुझाव दे रहे हैं जो देने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रही कि बुरे बनो और कभी किसी को एक प्याला कॉफ़ी लाकर मत दो, पर आप मेरा अर्थ समझ गए हैं। असल में जब हमने सेवकाई आरंभ की तो हम बहुत छोटी सेवकाई थी हमारी और हमारे थोड़े ही कर्मचारी थे। एक ऐसा व्यक्ति था जिसने लाने आरंभ की एक सेक्रेटरी के लिए हर सुबह मिठाइयाँ। मैंने देखा कि वो ज़रूरत से ज़्यादा बातचीत करते हैं और इसका एक ही कारण हो सकता था कि वो मिठाइयाँ लाता था, इसलिए मैंने उससे ये बंद करने को कहा। मैंने कहा, यदि तुम हर दिन किसी को मिठाई देना चाहते हो तो अपनी पत्नी को क्यों नहीं देते?
<laughs> अक्सर थोड़े से शुरुआत होती है।
हाँ।
हम सोचते हैं हम कभी ये नहीं कर सकते, और ये वो छोटी छोटी दरारें होती हैं जिनमें से शत्रु हमारे जीवन में प्रवेश करता है। और आप सही हैं, यदि हम उन छोटी बातों को पहचानना आरंभ करेंगे, परमेश्वर से कहेंगे कि हमें वो छोटी छोटी बातें बताएँ जिनके द्वारा हम द्वार खोलते हैं, फिर हम उन्हें रोक सकते हैं।
बहुत बार जब लोग बहुत बड़े पाप में गिरते नहीं, बड़ा पाप करते हैं, हम बहुत दिलचस्प शब्द इस्तेमाल करते हैं, मैं पाप में गिर गया। ऐसा नहीं कि आप बिस्तर से उठकर उसमें गिर गए। मेरा मतलब है आपने पाप करने से पहले कई ऐसे कदम उठाए होंगे, कई छोटे कई बड़े समझौते किए होंगे, परमेश्वर के साथ समय नहीं गुजारा होगा, उन चीज़ों को देखा होगा जो नहीं देखनी चाहिए थी। मैंने ठीक कहा ना? कई बार हमें अपने पर बहुत ज़्यादा विश्वास होता है, हमें समझना चाहिए कि हम कमज़ोर इंसान हैं और परमेश्वर हमारी मदद करेंगे। पर ये सुनिए क्या लिखा है केन और हाबिल के बारे में। सो केन को जलन थी हाबिल से, इतनी जलन थी कि वो उसे कत्ल करने के लिए ऊपर उठा, परंतु केन और उसकी भेंट को उसने ग्रहण न किया। तब केन क्रोधित हुआ और उसके मुंह पर उदासी छा गई। तब यहोवा ने केन से कहा, तू क्यों क्रोधित हुआ और तेरे मुंह पर उदासी क्यों छा गई? यदि तू भला करे तो क्या तेरी भेंट ग्रहण न की जाएगी? और यदि तू भला न करे तो पाप द्वार पर छिपा रहता है और उसकी लालसा तेरी ओर होगी और तू उस पर प्रभुता करेगा, उससे हारेगा नहीं। <laughs> सो वो बुनियादी तौर पर कह रहे हैं, देख, वो क्रोध एक प्रलोभन था, वो उदास रुख एक प्रलोभन था। यदि हम निपटेंगे अपने विचारों के साथ और रुखों के साथ, ध्यान दीजिए, यदि आप अपने विचारों और रुख के साथ निपटेंगे फिर आपको ये चिंता नहीं करनी होगी कि आप आगे बढ़कर असल में वो काम करेंगे जो करने को आपको प्रलोभन हो रहा है। यदि केन अपने क्रोध के साथ निपटा होता और यदि वो अपनी उदासी के साथ निपटा होता और अपनी ईर्ष्या के साथ निपटा होता तो बात इतनी नहीं बढ़ती। इसलिए हमें ये सीखना चाहिए कि हम उन प्रलोभनों से बड़े हैं जो हमारे जीवन में आते हैं। हम अपने बलबूते पर नहीं बल्कि मसीह के द्वारा इन चीजों का सामना कर सकते हैं। बाइबल में साफ लिखा है कि ऐसी कोई भी चीज हमारे जीवन में आने नहीं दी जाएगी जो हमारी बर्दाश्त से बहुत ज्यादा होगी। परमेश्वर हम पर कभी हमारी बर्दाश्त से ज्यादा आने नहीं देंगे और बाइबल के अनुसार हर प्रलोभन के साथ उसे बाहर निकलने का मार्ग देते हैं, बचने का तरीका देते हैं, सुरक्षित रहने का तरीका देते हैं। और याद रखिए, वही हमारा सुरक्षित स्थान है। तो
ये बढ़िया है, ये सचमुच बहुत सहायता करेगा, क्योंकि मुझे लग रहा है जैसे आपने हमें एक गोपनीय फाइल दी और हमें उसमें झांकने दिया है ताकि हम सचमुच समझ सकें शैतान के जालों को। मेरे विचार से इन सब में सबसे बड़ी बात है ये समझना कि परमेश्वर इस पूरी प्रक्रिया के दौरान हमें बनाए रखना चाहते हैं। हम इसमें अकेले नहीं हैं। हम उन हथियारों के बगैर दुश्मन का सामना नहीं कर रहे जो उसे हराने के लिए ज़रूरी है, और हम नतीजा जानते हैं, बशर्ते हम उसे परमेश्वर के हाथ में सौंप दें। और हम ना तो समस्या को अनदेखा करते हैं, ना अकेले उसका सामना ही करते हैं।
ठीक, दरअसल मैंने ये सीखा है कि मसीहियत नहीं है एक निष्क्रिय धर्म। इसका मतलब यह है कि हमारा एक हिस्सा है, हमारी परमेश्वर के साथ भागीदारी है, और वो हमें हमारा हिस्सा करने की शक्ति भी देते हैं, पर फिर भी हमें विश्वास का कदम उठाना पड़ता है वो करने के लिए। इसलिए मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी कि आप ये समझ ले, मानते हो असल में मुझे निर्देश मिला है, जानते हो वो मुझे नन्हे कार्ड देते हैं और मेरे लिए ये निर्देश लिखा है, दर्शकों के लिए प्रार्थना करो कि वो इस पक्ष में शक्तिशाली बने। परंतु मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी क्योंकि आप पहले से ही शक्तिशाली हैं। यदि आप मसीह हैं तो मसीह आप में हैं और आप उनके द्वारा सब कुछ कर सकते हैं जो आपको बल देते हैं। इसलिए मैं ये करूंगी कि मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी कि आप उस शक्ति को जानें, क्योंकि इफिसियों में पौलुस ने गिरजे के लिए प्रार्थना की थी और कहा था, मेरी प्रार्थना है कि तुम में ज्ञान और समझ हो परमेश्वर को जानने की, अपने बुलावे से आशा को जानने की, उनमें अपनी विरासत के सत्य को जानने की और उस शक्ति को जानने की जो आपको उपलब्ध है मसीह के द्वारा। इसलिए मैं इसी वक्त यीशु के नाम में आपसे प्रार्थना करती हूँ कि आपको समझ, ज्ञान और जानकारी हो उसकी जो मसीह में आपका है, और ये कि आप ये समझ लें कि ऐसा कोई प्रलोभन नहीं जो आपके लिए बहुत बड़ा है, और आप इससे डरना बंद करेंगे कि आप प्रलोभन से हार जाएंगे। आप उसका सामना करके कहेंगे, बिल्कुल नहीं, सबसे महान मेरे अंदर रहता है और मैं इससे पराजित नहीं होऊंगा, यीशु के नाम में, आमीन।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।